आज मैं बना रही हूं आलू परठा बहुती यम्मी एंटेस्टी बनेगा यह आलू परठा आप लोग वीडियो को सुरू से अन तक जरूर देखेगा अच्छा लगा तो लाइक शेर साइस्क्राइब जरूर कर दीजेगा चले स्टाट करते हैं देखिए यह दो कप आधा यह एक प्याज है दिम छोटे-छोटे काट लिया है और यह हल्दी है हाफ चमस यह हरा मिर्चा है दो और यह नमक स्वादनसार यह लासुन दो तीन लासुन चोप किया है यह है मांधनिया यह है आमचूर पाउडर देखिए और यह है हींग थोरी और यह अद्रक कुटिव यह अद्रक है पाउडर ओला और यह जीरा है हाफ चमस और साथ में मैंने ली हूँ थोरी चाट मसाला और यह पाच आलू है बोईल किया ओला और अब मैं देखिए रिडी करती हूं आलू को मैं कदू कस करूंगी बैदे जोर से में कदू कस करने से पुड़ा फैन ही एंभी मही बन जाएगा तो इसे मैं कदू कस कर रही हूं देखिए इस तरीका से कर रही हूं आलूप्राथा बहुत ही तरीका से बना सकता है सब का अलग अलग तो इसे भरके भी मसला भरके भी आलू का मसला भरके भी बना सकता है मैं आलू को एक साथ आटा के साथ गूत हूंगी उसका बात इसे बनाऊंगी ये भी बहुत अच्छा होता है खने में तो मैं इसी तरीका से आलू को भी आटा में गूत रही हूं पहले तो इस तरीका से बन से मैं रिचा को मिला लियाए अब मैं रिफाइन ओल गजिए एक चमस डाल रही हो भी ससे में आटे में मिला दूह ति क्या देखिये श्व से मैं आटे मैं मिला रहा है। अब मैं सारे मसाला एक करूंगी तो इस सा इ warto करे रखे तर से गूत के देखिए मैंने सारा मसाले जो रिडिक करके रखी थी इसे मैंने इसमें डाल दिया है आटे में आप इसे मैं एक बड़ी आसा दो बनाऊंगी अच्छे से गूत के और अभी सारे चीज़ को मैं मिला रही हूं और मेरा पास रात के बचे हुई डाल थी तो तो डाल भी मैं दो चमज डाल भी डाल रही हूं इसमें दो तिन चमज इसे भी एक साथ इसे मैं मिला लूँगी अच्छा होता है अच्छा लगता है इसका तो मैंने इसे लिए मिला रही हूं अब इसे में थोरे थोरे पानी डाल बनाऊंगी दिखिए बढ़िया एक डो बना लिया है मैंने अब इसमें मैं थोरी ओईल लगाऊंगी हाथ में लेके मैं थोरी ओईल इसमें लगा के इसे एक बार फिर गूत लियूँगी दिखिए मैंने ओईल लगा के इसे फिर एक बार गूत लिया है आप इसका मैं पेड़ा कटूंगी और कितना बड़ा आपको परठा बनाना है उसे साफ से पेडा को लीजिएगा तो मैं थोरी बड़े साइज का बनाऊंगे इसलिए मैंने थोरी बड़े बड़े साइज का पेडा काट रही हूं इसको देखिए मैंने पेडा काट लिया है देखिए थोरा बड़ा है तो आप लोगों को जितना बड़ा परठा चाहिए उससाब से आप पेडा को काट येगा देखिए मैंने सारा रेडी कर लिया है और सुखा आटा थोरा छिटक दिया है उसमें अब मैं इसे अच्छे से बेल हूंगी देखिए बड़िया से बेलने से एक भी नहीं फटेगा बड़िया से ये बेल जाएगा देखिए और इससे मैं ज्यादा मोटा भी नहीं और ज्य देखिए इतना बढ़या से यह गोल हो गया है देखिए यह कहीं भी फटा नहीं है और ज्यादा मोटा भी नहीं बनाई हूं और ज्यादा पतला भी नहीं है और एक लोको मैं बेल के दिखाती हूं थोड़ी सुखा हाटा लगा लूँगी और बेल के दिखाती हूँ अच्छे से थोड़ी हलके हाथ से इसे बेलना चाहिए और बढ़िया से गोल होता है बिल्कुल नहीं फट्टा है ये और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है सौफ्ट होता है और सारा मसाले आलो सभी का सौफ्ट इसमें बढ़िया से आता है देखिए मैंने ज्यादा पतला भी नहीं ज्यादा मोटा भी नहीं एकदम ठीक है आपका बेली हूँ तब चले बनाते हैं बनाने के लिए मैंने तावा गरम कर लिया है और अभी इससे मैं डाल रही हूँ तावे में रूटी को अब इसे मैं तिन्चार से तिन्चार से शेकेन इसे से शेकने देती हूँ उसका बाद इसे मैं पलटूंगी देखिए और अब इसे मैं पलटूंगी देखिए नीचे तरफ अच्छे से सेख चुका है तो मैंने पलट दिया है अब इसमें मैं थोड़ी ओईल लगाऊंगी आप लोग चाहो तो रिफाइन ओईल लगा सकते हो या बटर लगा सकते हो अराम से जो अपलोग को पसंदे घी भी लगा सकते हो लगा के इसे अच्छे से सेख सकते हो पराठे को तो मैंने इसमें ओईल लगाई हूँ रिफाइन ओईल तो इसमें अच्छे से शेख लूंगी दो तरफ हल्का ब्राउन होने तक सेखूंगी देखिए कितना अच्छा से नीचे तरफ से चुका है कितना बढ़िया कालर आया है देखिए देखिए इस तरह भी बढ़िया कालर आया है ब्राउन ब्राउन और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है यह सौफ सौफ होता है देखिए यह बन के रेडी है और एक बना के दिखाती हूँ मैं आप लोग को देखिए कितना बढ़िया से बन गया है और सारा में रोटी पराठा इसी तरीका से बना लूँगी बढ़िया से खा सकते हैं बहुत ही स्वाधिस्ट होता है और अलो परठा बनाने का सब है अलग अलग तरीका है तो मैं से इस तरीका से बनाई हूं आप लोग को मेरा ये सारा रेसीपी देखने का बाद कैसा लगा मेरा आलो पुरा अप लोग कोमेंस करके जरूर बताईएगा अगर अच्छा लगा तो आप लोग भी एक बर इसी तरीका से बनाईएगा तो आप लोग अगर ये रेसीपी आप लो